नमस्कार मैं डॉक्टर भीकराय आपको मेरे चैनल डॉक्टर भीकराय हम्योपैथिक क्लिनिक में बहुत बहुत स्वागत है तो कैसे है आप में आसा करता हो किया पहुत ही अच्छे सबूँ आज मैं चर्चा करूंगा बदलौंगा जोरू के दर्ग मासफिशो में अकरण पी सारी समसाव में बहुत अच्छा आराम देता है तो यदि आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने के पहले मैं आप से कहना चाहता हूं कि आप मेरे चैनल में पहली बारा हैं पहला वर वीडियो को देख रहे हैं और ने तो आईए जानते हैं और समझते हैं उस हमेपाइथिए बारे में जो इन सारे स्मस्वाव में बहुत अच्छा अराम दिता है बहुत अच्छा अश्र करता है उस हमेपेथिक मेडिसिन का नाम है डॉक्टर रेकवी आरिवन रॉप् यह जर्वन होमियोपैथिक कंपनी यह होमियोपैथिक मेडिसिन को बनाती है जो इन सारी समस्वा में बहुत अच्छा अराम देता है इसमें होमियोपैथिक मेडिसिन मिलाया गया है बर्बेडिस जो हमारे कमर दर्द पीठ दर्द यदि कमर में बहुत जादा असहनीय दर्द है तो उसमें बहुत अच्छा आराम देता है कि दूसरा हुमियोपैथिक मेडिसिन इसमें मिलाया गया है कैल्सिन खासफोरिकम यदि आपको लंबे समय से पीठ में कवर में दर्द देखने को मिल रहा है खास करके यदि आप सोकर के उठते हैं तो आपको उस समय कवर में दर्द बहुत जादा देखने को मिलता है तो उसमें यह बहुत अच्छा लाग देता है अगला हुमियोपैथिक मेडिसिन है इसमें कॉस्टिकम, यदि आपको हड्यों में दर्ब, मास्पेशियों में दर्ब, बहुत ज़्यादा पुराना देखने को मिल रहा है, तो उसमें यह हुमियोपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा आराम देता है अगला हुमियोपैथिक मेडिसिन इसमें मिलाया गया है डल का मारा, यह भी जो है दर्ब में बहुत अच्छा बढ़त करता है, हर प्रकार के दर्ब में चाहे वह मास्पेशियों का दर्ब हो, जोरों का दर्ब हो, तो उसमें बहुत अच्छा अकरन में बहुत अच्छा आराम देखने को मिलता है यदि आपकी कंश्टीपेशन के वज़े से कमर में दर्द देखने को मिल रहा है तो उसमें भी जो है यह बहुत अच्छा लाव देता है अगला होमियोपेथिक मेडिसिन इसमें मिलाए गया है रस्टेक्स जो दर्द में बहुत अच्छा आराम देता है अगला होमियोपेथिक मेडिसिन इसमें है रोडो डेड्रों यह भी जो है दर्द में बहुत अच्छा इसका असर देफिन को मिलता है जो इसमें होमियोपैथिक मेडिसेन, मिश्रन के तौर पे इसमें मिलाए गया है ऐ जानते हैं इसकी डोजेज के बारे में यदि आपको दर्द बफू जादा है, अस्सहनिये दर्द है, आप दर्द से दम परसान है तो उस कंडिशन में आपको दस गूंद हर दो घंटे पे इसका इस्तमाल करना है आधे कब पानी में यदि दर्द कम जाता है तो उसके बार आपको इसका इस्तमाल दस से पंद्रा गूंद तीन बार करना है सुवा दूफर साथ बहुत अच्छा लाब देखने को मिलेगा आपको इस नवस्य HIYU 닉ठिक मेलिसिन आपको हम्योपैथ मेलिक लस्टोर में या उन-लाइन जाएगा जैसा भी आपको अच्छा लगे उस तरह सा आप इसको खरी सकते हैं पर्जिस कर सकते हैं तो धन्यवाद दोस्तों पड़े वीडियो को देखने के लिए फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक पे तब तक जो है आप अपने हेल्थ को हेल्दी रखें टेक क्या धन्य जाहिए जाहरा